नमस्कार दोस्तों, मैं आशीष पाठक Pariksha Plus की टीम की ओर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। रीजनिंग की आज की कक्षा में हम लोग VENN DIAGRAM के क्वेश्चन देखेंगे और जब भी आप रीजनिंग के ये वीडियो देख रहे हो उस समय आप पेन और पेपर, रीजनिंग हो या मैथ्स हो, पेन और पेपर साथ लेके बैठें, क्योंकि जो क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिखे उस क्वेश्चन को खुद सॉल्व करें। उसके बाद से जो मैं देख कराता हूँ उस क्वेश्चन को सॉल्व देखें कि क्या मैं इस तरीके से कर रहा हूँ या नहीं कर रहा हूँ, कैसे टाइम बच सकता है, ठीक। क्योंकि जब तक आप खुद पे प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक आपको आने वाला नहीं है। तो सबसे अच्छा है कि जब भी हो आप लेक्चर देखो, आप पेन और पेपर ले लो और साथ ही साथ क्वेश्चन देखते रहो और उसे करते रहो, तो इससे आपकी भी प्रैक्टिस होती रहेगी। जब आप एग्ज़ाम में जाओगे तो ज़्यादा आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसी प्रैक्टिस पे ही आपके सभी क्वेश्चन हो जाएंगे। तो चलिए देर ना करते हुए हम क्वेश्चन शुरू करते हैं। आज जो हमारा चैप्टर है, अभी तक मैंने आपके दो क्लासेस ली हैं जिसमें कोडिंग डिकोडिंग हो चुका है, आपका डिस्टेंस डायरेक्शन हो चुका है। बाकी क्लासेस आप देख सकते हैं जो कॉन्सेप्ट बेसिस पे है मेरी, मैंने यूट्यूब पे रखा डाला हुआ है, जिसमें आपको क्लॉक मिलेगा, कैलेंडर मिलेगा, ब्लड रिलेशन मिलेगा, सिलॉक्स मिलेंगे, सभी चैप्टर हैं जितने इंपॉर्टेंट आपके चैप्टर हैं जो आपके UPPCS में पूछे जाएंगे उनके कॉन्सेप्ट की वीडियो पड़ी हुई है, ठीक है। प्रैक्टिस बेस पे मैं आपसे ये क्वेश्चन करा रहा हूँ। तो आज का जो चैप्टर है वो हम बात करेंगे VENN DIAGRAM पे। मैं पिछले लेक्चर में बोला था कि काउंटिंग फिगर पे करेंगे, मगर काउंटिंग फिगर का लेक्चर पड़ा हुआ है, जितना आप वहाँ से देख सकते हो कि कितने टाइप के शॉर्ट ट्रिक्स से मतलब काउंट कर सकते हैं ट्रायंगल को, चाहे स्क्वायर को, चाहे रेक्टेंगल को। तो वो मैं आपसे बाद में कराऊंगा क्योंकि उसमें कुछ आपके बहुत ज़्यादा नहीं क्वेश्चन पूछता है, कभी कभी आता, क्योंकि जो सी सेट का मैंने पेपर एनालाइज किया तो उसमें देखा कि आपसे जो काउंटिंग फिगर का है तो दो साल में एक बार पूछ देता है, ऐसा है। मगर इस, इस जो ये जो चैप्टर VENN DIAGRAM, इसका एक क्वेश्चन तो रहेगा, चाहे सिलॉक्स से हो चाहे VENN DIAGRAM से हो, एक तो हर साल रहता ही रहता है। तो चलिए इसे कर लेते हैं, शुरू करते हैं एग्जाम्पल के साथ। क्वेश्चन देखिए आप लोग और करते रहिए साथ ही साथ। जूम करते हैं क्वेश्चन को। आ गया क्वेश्चन। क्वेश्चन पढ़िए और साथ ही साथ आंसर बताते रहिए और करते रहिए पेन और पेपर पे। चलिए पहला क्वेश्चन है, नीचे चार विकल्प ए बी सी डी दिए गए हैं, VENN DIAGRAM का रिप्रेजेंट किया गया है और आपके क्वेश्चन दिए गए हैं एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। इस पांचों क्वेश्चन को बताना कि कौन सा VENN DIAGRAM अच्छे तरह से रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। पहले क्वेश्चन को देखते हैं, आप लोग खुद बनाओ। बालिका, अभिनेत्री और मॉडल, कौन सा VENN DIAGRAM सूटेबल रहेगा सबके लिए? बालिका, अभिनेत्री और मॉडल, ये शब्द सुनते ही आप में आना चाहिए कि जितने भी अभिनेत्री होंगी वो किस कैटेगरी में आएंगी, इसका बड़ा कैटेगरी क्या होगा? साथ ही सबसे पहले यही होता है VENN DIAGRAM बनाने के लिए कि आप इनमें सबसे जो भी तीनों आपके दिए हैं इनमें पहले आपको सबसे बड़ी कैटेगरी ढूंढना है, सबसे बड़ा क्लास ढूंढना है, उसके बाद से वो दूसरा देखना है कि क्या उस क्लास से वो रिलेशन में है कोई है कि नहीं है। ठीक है, तो जैसे अभिनेत्री है वो किसके अंतर्गत आएगी? बालिका के अंतर्गत आएगी। दोनों फीमेल कैंडिडेट हैं, बालिका के अंतर्गत आएगी। ठीक है, तो ये आपका हो गया, बड़े क्लास हो गए, उसके अंदर अभिनेत्री हो गई। अब मॉडल है, मॉडल में आपका दो आ जाते हैं, मेल कैंडिडेट भी हो सकता है और फीमेल कैंडिडेट भी हो सकता है। तो हम इसके अंदर तो नहीं रख सकते हैं, उसको बाहर ही रख सकते हैं, मगर कुछ पोर्शन रख सकते हैं। तो हम ऐसे शो कर सकते हैं कि कुछ अभिनेत्री जो होंगी वो मॉडल होंगी और कुछ बालिका भी मॉडल होंगी। ये वाला पोर्शन कुछ बालिका मॉडल, कुछ अभिनेत्री मॉडल, और ये जो पोर्शन बचा है ये कुछ पुरुष मॉडल होंगे। तो ऐसा डायग्राम आपको दिख रहा है? नहीं दिख रहा है तो ऑप्शन डी होगा इसका सही आंसर। देर ना करते हुए सेकंड क्वेश्चन को करिए आप लोग सभी लोग। तांबा, तार और कागज, तांबा, तार और कागज में क्या रिलेशन है? सभी जानते हो, जो तार होता है वो कई मटेरियल से बनता है, तो तांबा क्या है आपका? एक मटेरियल है। तो तार का कुछ पार्ट, मैंने बोला कि कुछ पार्ट आपका तांबा से बना होगा, ठीक है, और कागज तो इन दोनों से कोई रिलेशन नहीं है, तो वो अलग ही होगा। वो भाई साहब कागज जो होंगे वो अलग ही होगा। तो ऐसा डायग्राम आपको दिख रहा है कोई? ऐसा भी डायग्राम नहीं दिख रहा है, तो इसका भी आंसर क्या हो जाएगा? डी, इनमें से कोई नहीं। विद्यार्थी, ग्रेजुएट और खिलाड़ी, इसका डायग्राम क्या होगा? बनाओ। विद्यार्थी, ग्रेजुएट और खिलाड़ी, इसमें क्या ऐसा है कि कोई बड़ा क्लास हो फिर उससे उसके अंतर्गत कोई क्लास आती हो? ऐसा नहीं है, क्योंकि इसमें जो तीनों चीज़ें हैं वो अलग अलग हैं। विद्यार्थी अलग है, ग्रेजुएट अलग है, खिलाड़ी अलग है। तो ऐसे केस में क्या होगा, आप खुद सोचना कि स्टूडेंट है, ये ग्रेजुएट कोई है और कोई प्लेयर है। तो प्लेयर तो आपका कुछ भी हो सकता है, प्लेयर आपका स्टूडेंट भी हो सकता है, प्लेयर आपका ग्रेजुएट भी हो सकता है, ठीक है, और इसके अलावा भी हो सकता है, तीनों हो सकता है। तो ऐसे आपको इंटर वैसे स्टूडेंट के भी साथ है कि स्टूडेंट जो है प्लेयर भी हो सकता है, स्टूडेंट ग्रेजुएट भी, ग्रेजुएशन का स्टूडेंट हो सकता है, टेन प्लस टू का स्टूडेंट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो तीनों में रिलेशन होना चाहिए। तो सबसे बेटर रिप्रेजेंटेशन इसका यही बनेगा आपका कि स्टूडेंट हो गया या आपका ग्रेजुएट हो गया और ये प्लेयर हो गया। तो कुछ प्लेयर ऐसे होंगे जो इन दोनों में नहीं होंगे, अलग ही होंगे। ऐसे कुछ ग्रेजुएट ऐसे होंगे जिनको खेलने से मतलब नहीं होगा, ठीक है, और कुछ स्टूडेंट होंगे जो ग्रेजुएशन में ग्रेजुएट होंगे और कुछ लोग ग्रेजुएशन पहले ही कर चुके होंगे। तो ऐसे आपका बेस्ट रिप्रेजेंटेशन होगा ऑप्शन सी, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी। चौथा है आपका मानव शेर और स्वामी भक्त, इसका रिप्रेजेंटेशन कैसे होगा बनाइए खुद, और फिर मैं जब बनाता हूं तो देखिए क्या आपका आंसर वही डायग्राम बनता है या नहीं बनता है, ठीक है।
बना लिए होंगे, चलिए देखते हैं। मानव, शेर और स्वामी भक्त। स्वामी भक्त क्या है भाई साहब? स्वामी भक्त तो सबके अंदर होता है, सभी अपने स्वामी की भक्ति करते हैं। तो ये जानवर भी कर सकता है और इंसान भी कर सकता है। तो स्वामी भक्त में जानवर मतलब शेर भी आ जाएगा और इसमें कुछ पार्ट आपका हो जाएगा क्या, मानव का भी हो जाएगा। तो ये आपका बेस्ट रिप्रेजेंटेशन होगा। ऐसा कोई डायग्राम आपके सामने दिख रहा है? नहीं दिख रहा है तो क्या होगा आंसर? Option D. रचनाकार, पुरुष और चित्रकार, इसका क्या होगा आंसर? बनाइए, क्या होगा डायग्राम, कैसे बनेगा? क्या ये फिगर में दिया है या नहीं दिया है ऑप्शन में? सिंपल सी बात है, चलिए देख लेते हैं इसे। रचनाकार में एक बड़ी क्लास है, रचनाकार में ही आपका चित्रकार आएगा, ठीक है, चित्रकार आएगा, इसी में आपके राइटर आएंगे, इसी में आपके पोएट जो हैगा कवि आएंगे, इसी में आपके डायरेक्टर आएंगे, इसी में एक्टर आएंगे, सब रचनाकार में आएंगे, ठीक है। अब इस रचनाकार के अंदर ही सभी लोग होंगे तो चित्रकार भी एक उसी का पार्ट है, तो ये भी पूरा का पूरा चित्रकार एक रचनाकार ही कहलाएगा। अब बचा पुरुष, तो अब इसमें ये हो सकता है कि इसमें जो कैंडिडेट हो मेल और फीमेल, बच्चे, लड़के लड़की कुछ भी हो सकते हैं, तो इसको हम ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे कि ये जो है पुरुष, ये कुछ पुरुष चित्रकार होंगे, कुछ पुरुष रचनाकार में आ जाएंगे, मतलब रचनाकार मतलब और भी कुछ करेंगे, वो आर्टिस्ट होंगे, राइटर होंगे और कुछ निठल्ले होंगे, ठीक है। तो ये आपके हो जाएंगे, ऐसा रिप्रेजेंटेशन होगा। तो क्या ऐसा रिप्रेजेंटेशन आपको दिख रहा है डायग्राम में? नहीं दिख रहा है तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 6 से 7। इसमें आपको दिया गया है, ये सेकंड टाइप का है। अभी जो मैंने आपको पढ़ाया है पहला टाइप होता है VENN DIAGRAM का, उसमें आपको सर्किल बना के रिप्रेजेंट करना होता है, आपको बताना होता है कौन सा रिप्रेजेंटेशन सबसे एक्यूरेट है। चलिए इसमें आपको बताना होता है कि आपको फिगर दिया है, इसमें आपको बताना होता है कितने लोग क्या पढ़ रहे हैं, कितने लोग किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, लेटर को आपको डिजिट को काउंट करके बताना होता है। इसमें जैसा है बोल रहा है सर्किल जो है किसको रिप्रेजेंट करता है, लाल कपड़ा पहनने वाले को रिप्रेजेंट करता है, मैंने लाल कलम से लिख भी दिया है। ट्रायंगल जो है आपको, त्रिभुज जो है किसको रिप्रेजेंट करता है, स्टूडेंट को रिप्रेजेंट करता है। और आपका जो स्क्वायर है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, हिस्ट्री बुक को रिप्रेजेंट करता है। तो चलिए इसी बात पे क्वेश्चन पढ़ते हैं। इतिहास की किताब रखने वाले विद्यार्थी को किस अक्षर से निरूपित किया गया है, मतलब दर्शाया गया है। देखिए दो बात है इसमें, इतिहास की किताब रखने वाले विद्यार्थी को, मतलब कि वो विद्यार्थी ऐसा होना चाहिए जो हिस्ट्री की बुक रखता हो, मतलब किसमें किसमें कॉमन होना चाहिए, आपका ट्रायंगल में कॉमन होना चाहिए और स्क्वायर में कॉमन होना चाहिए। तो ऐसी कौन सी डिजिट मिल रही है जो आपको ट्रायंगल और स्क्वायर में है, बताइए फटाक दे आंसर बताइए आप सभी लोग।
क्या है आपका? ई और एफ, ये दोनों में कॉमन है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जूम कर लेते हैं इसे। चित्र में वैसे लाल कपड़े पहनने वाले जो इतिहास की किताब तो रखते हैं लेकिन विद्यार्थी नहीं है। ध्यान दे लीजिएगा क्वेश्चन में, ऐसे लोग जो लाल कपड़ा पहनते हैं और हिस्ट्री की किताब रखते हैं प्लस स्टूडेंट नहीं है, तो मतलब ट्रायंगल का कोई भी शब्द उसमें आना नहीं चाहिए। और क्या क्या होना चाहिए, किसके किसके बीच का कॉमन होना चाहिए कि लाल कपड़ा पहने हो प्लस आपका हिस्ट्री का बुक रखे हो, तो ऐसे में सिर्फ एक व्यक्ति दिख रहा है वो डी है, तो आंसर इसका क्या हो जाएगा आपका? डी हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे पढ़िए, वो भी सेम टाइप का क्वेश्चन है आपका। ठीक है, हम्म, क्या बोल रहा है क्वेश्चन? रिप्रेजेंटेशन देख लेते हैं कि सर्किल किसे रिप्रेजेंट कर रहा है। वृत्त जो आपका रिप्रेजेंट कर रहा है मेहनती लोगों को, ठीक है, और आयत जो है ये लालची लोगों को रिप्रेजेंट कर रहा है। ट्रायंगल जो है आपको ईमानदार लोगों को रिप्रेजेंट कर रहा है, और स्क्वायर जो है आपको किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? समय परायण, टाइमली लोगों को। ठीक है, अब क्वेश्चन पे आते हैं, direct question, question number eight पढ़िए और आंसर दीजिए। आपके हिसाब से क्या हो सकता है आंसर? ईमानदार मगर लालची और समयबद्ध लोग कितने हैं? बोला है आपसे ईमानदार भी होगा और इंसान लालची भी होगा, समयबद्ध, मतलब क्या क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे कि इंसान ईमानदार भी हो लालची भी हो और समय का भी पक्का हो, ऐसा तो संभव नहीं है आज के वास्तविक जीवन में। तो इसमें भी वही डायग्राम भी आपका वही बता रहा है कि ऐसा संभव नहीं है, ईमानदार और लालची का दोनों नहीं हो सकते हैं। तो देखो जो ईमानदार का जो ट्रायंगल है वह लालची से कहीं इंटरसेक्ट नहीं कर रहा है, तो जब भी ये इंटरसेक्शन पॉइंट मिलेगा ही नहीं, एक, एक तो इंटरसेक्ट नहीं कर रहा है, तो हमें तीनों का इंटरसेक्शन निकालना, जब तक एक नहीं करेगा तब तक हम निकाल ही नहीं पाएंगे, तो इसका आंसर हो जाएगा शून्य। ठीक है, कोई नहीं मिलेगा आपको। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए, पढ़िए और आंसर दीजिए। चित्र में कुल ऐसे लोगों की संख्या कितनी है जो मेहनती हैं? बताइए भाई कितनी है? चित्र में ऐसे लोगों की संख्या कितनी है जो मेहनती हैं? जोड़ लीजिए। मेहनत वाले में मेहनत किसे रिप्रेजेंट कर रहा है? सर्किल को। सर्किल में है अट्ठारह, ठीक है, नौ भी उसी के अंतर्गत है, चार भी है, तीन है, सात है और दस है। टोटल जोड़िए कितना आ जाएगा?
नौ नंबर क्वेश्चन कितना? 51। इक्यावन लोग ऐसे हैं जो आपके क्वेश्चन में पूछा गया है वो उसको फॉलो करते हैं, मतलब इतने लोग मेहनती हैं, ये सभी में आए हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन। चित्र के आधार पे कौन सा कथन सत्य है आपको बताना है। चित्र देखते रहिए तभी आप बता पाएंगे कि कौन सा कथन सत्य है। चलिए, पहला है प्रत्येक ईमानदार व्यक्ति मेहनती नहीं है। बताइए सही है या गलत है? प्रत्येक ईमानदार व्यक्ति जो है आपका क्या नहीं है, मेहनती नहीं है। अब यहां देखिए पूरा का पूरा ईमानदार ट्रायंगल देखिए, ट्रायंगल, ये जो ट्रायंगल है पूरा का पूरा ट्रायंगल जो है आपका किसके अंतर्गत आ गया, मेहनती के अंतर आ गया है। और इसमें बोल रहा है क्या प्रत्येक ईमानदार व्यक्ति मेहनती नहीं है, नहीं बोल दिया है और यहाँ पे है, तो ये क्या हो जाएगा आपका, गलत हो जाएगा। बी वाला, कोई भी ईमानदार व्यक्ति लालची नहीं है, सही बात है, कोई भी इंटरसेक्शन नहीं है ईमानदार और लालची के बीच में, तो आपका ये कॉन्क्लूजन डायग्राम को देखते हुए होता है क्या, सही। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ध्यान से पढ़िए और आंसर दीजिए। इसे इसे जूम कर लेते हैं और चलिए पढ़िए। बोला यदि राम के पिता को ए से निरूपित किया जाए और राम के भाई को बी से, दादा को सी से और राम के रक्त संबंधियों को डी से तथा सभी पुरुष को ई से निरूपित किया जाए तो निम्नलिखित में से कौन सा वेन आरेख संबंध को पूर्णतः सही निरूपित करता है? ऑप्शन देखिए ए, बी और सी और डी में। आप डायग्राम खुद बनाइए कि कैसे इसका डायग्राम बनाया जा सकता है, फिर आप आंसर दीजिए। तो चलिए बनाइए, उसके बाद से मैं बताऊंगा आपको कि क्या डायग्राम बनना चाहिए, कैसे कैसे डायग्राम को स्टेप वाइज बनाते हैं। चलिए आप लोग बना लिए होंगे, अब मैं बनाता हूं। इसमें बोला है कि राम के सभी संबंधी हैं, ए क्या है, पिता है उनके, मेल कैंडिडेट ये भी होंगे। उसके बाद से उसका भाई है बी, ये भी मेल कैंडिडेट होगा। उसके दादा है सी, ये भी मेल कैंडिडेट होगा। और रक्त संबंधी को डी से, और भी कोई रक्त संबंधी है उनके जो डी में है, तो डी वाला जो होगा वो मेल और फीमेल कुछ भी हो सकते हैं, मगर उनके चाचा चाची मामा मामी कुछ भी हो सकते हैं रक्त संबंधी। और सभी पुरुष ई हैं, जो ई है वो पूरे पुरुष को है, तो ये मेल मेल मेल, तो ये पूरे पूरे किस में आ जाएंगे, ई वाले डायग्राम में आ जाएंगे। और ये डी जो है ये क्या है, उसके रक्त संबंधी हैं, तो ए बी सी ये भी तो उसके रक्त संबंधी हैं, तो ये भी किस में आएंगे, डी में आने चाहिए। मगर कुछ डी का पोर्शन जो होगा बाहर होगा, क्योंकि कुछ ऐसे लोग होंगे डी में जो उसके रक्त संबंधी होंगे, जो महिलाएं होंगे, फीमेल कैंडिडेट होंगी, तो वो तो इसमें आ ही नहीं सकती ना, अंदर नहीं समझ सकती हैं ई के, क्योंकि वो पूरे का पूरा पुरुष का ई जो है बड़ा वाला गोला वो पुरुष का है। तो ऐसा डायग्राम कहाँ दिख रहा है आपको, ऑप्शन ए में दिख रहा है, तो ये आपका होता है राइट आंसर। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व।
को क्वेश्चन पढ़िए और उसमें जो दिया गया है उससे आपसे पूछा गया है संभावित डायग्राम आपके कौन कौन से हो सकते हैं रिप्रेजेंट करने के लिए। एक तरह से इसे बोल सकते हो कि ये सिलॉक्स का ही क्वेश्चन है, उसमें आप डायग्राम बनाते हो तो उसमें भी आपको पॉसिबिलिटी, नंबर ऑफ पॉसिबिलिटी, मैंने आपको सिलॉक्स का लेक्चर देखिएगा, मैंने जब ऑल का केस बताया है तो उसके नंबर ऑफ पॉसिबल डायग्राम भी बताया है वहाँ पे। तो जब वो आप समझ जाओगे बस ये आप आराम से कर ले जाओगे। चलिए क्वेश्चन करिए, यदि सभी आम फल हैं, सभी सेब फल हैं, तो निम्नलिखित में से कौन सा वेन आरेख संभावित हो सकते हैं? संभावित पूछा है, एग्जैक्ट नहीं पूछा है आपसे, पॉसिबिलिटी पूछे हैं कितने डायग्राम बन सकते हैं। तो पहला तो जैसे बोला है कि सभी आम फल हैं, सभी आम फल हैं, फल के कैटेगरी में आएंगे, और सभी सेब भी फल हैं, तो आम एक छोटा सा हो गया और यहाँ पे एक सेब भी डाल देते हैं, यहाँ पे ले ये भी फल हो गया। ये एक डायग्राम तो ये हो जाएगा। और क्या हो सकता है, एक पॉसिबल डायग्राम और होगा कि हम क्या करें, ये फल तो है पूरा का पूरा बड़ा वाला, आम और सेब में भी आपका रिलेशन दिखा दे, ये आम हो गया और ये सेब हो गया, ठीक है। ये मेन स्टेटमेंट को तो गलत नहीं करेगा। यहाँ जो बोल रहा है कि सभी आम फल हैं, यहाँ दिख रहा है आपको सभी आम फल हैं, ठीक है, सभी सेब भी फल हैं, वहाँ भी दिख रहा है, मगर कुछ आम सेब होगा उससे कोई लेना देना नहीं। मगर ये भी एक संभावित डायग्राम है, ये डायग्राम और ये डायग्राम आपको किस फिगर में दिख रहा है, सेकेंड और थर्ड में दिख रहा है, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पे। डायग्राम देखिए और क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर दीजिए साथ साथ। चलिए इसे छोटा करते हैं थोड़ा सा। हम्म तेरह से सोलह क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन इसमें। निम्नलिखित चित्र में वृत्त जो है खिलाड़ी को रिप्रेजेंट करता है, किसे करता है, खिलाड़ी को। ये जो है आप हमेशा लिख लिया करो, क्योंकि वहां उससे बार बार पढ़ोगे ना तो कंफ्यूजन होने लगती है। और ट्रायंगल किसे रिप्रेजेंट करता है, देखो त्रिभुज लड़कियों को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, लड़कियों को रिप्रेजेंट करता है। और आयत जो है आपको किसको रिप्रेजेंट करता है, वो अच्छा खाना बनाने वाले को रिप्रेजेंट करता है, ठीक, खाना बनाने वाले को रिप्रेजेंट करता है। अब आपसे क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह, ऐसे व्यक्ति की संख्या कितनी है जो केवल खिलाड़ी है, उन्हें खाना बनाना नहीं आता। ठीक है, सिर्फ खिलाड़ी है तो आप बताइए, डायग्राम देखिए और आंसर दीजिए कि कैस, कितने ऐसे व्यक्ति हैं। चलिए देख लिए होंगे आप लोग, आंसर भी हो सकता है आपका आ गया होगा। हम देखते हैं, आपको बताते हैं कि बोला ऐसे व्यक्ति की संख्या कितनी है जो खिलाड़ी हैं, मतलब इसमें आना चाहिए आपका, और किसमें आना चाहिए, उन्हें खाना बनाना नहीं आता। व्यक्ति भी है की संख्या कितनी है जो केवल खिलाड़ी हैं और उन्हें खाना बनाना नहीं आता। तो ऐसे कितने लोग हैं खाना बनाना नहीं आता, मतलब आपका पूरा का पूरा रेक्टेंगल वाला गायब कर दो, जितने भी लोग हैं इसमें बचेगा कितना, बारह और नौ, यही ऐसे लोग हैं, बारह प्लस नौ कि जो केवल खिलाड़ी हैं और उन्हें खाना बनाना नहीं आता, ये इसमें कॉमन नहीं है। तो ये कितने लोग हैं ऐसे? 21 लोग हैं आपके, तो ऑप्शन ए सही होगा। अगले क्वेश्चन 14 नंबर को पढ़िए और आंसर दीजिए। बोला है क्वेश्चन में ऐसे पुरुष कितने हैं जो तो जो या तो खिलाड़ी हैं या अच्छा खाना बना बनाते हैं या दोनों हैं। ठीक है, अब आपका आंसर आ गया हो गया। चलिए मैं बताता हूं आपका कैसे आएगा इसका आंसर। खिलाड़ी हैं, बोला क्या है आपसे, पुरुष कितने हैं जो या तो खिलाड़ी हैं या अच्छा खाना बनाते हैं या दोनों। तो खिलाड़ी वाले में देख लेते हैं, तो सिंपल से लिख लो 12, या तो खिलाड़ी बोला है या अच्छा खाना बनाते हो। अच्छा खाना बनाने वाले कितने लोग हैं? 4। ठीक है, 12 4 16। और आपसे पूछ रहा है या दोनों हो। ठीक है, दोनों मतलब अच्छा खाना बनाते हो या दोनों हो, तो दोनों में देखो ये 4 जो है आपका क्या है, दोनों, ये 14। ठीक है, ये आपका 14 जो हो गया, या तो अच्छा खाना बनाने वाले हो गए, और यह हो गया आपका कि इन दोनों में हो, कि दोनों का इंटरसेक्शन हो, 3 का नहीं पूछा था, दोनों का पूछा था सिर्फ, तो ये 4 हो गया। और 14 हो गया कि सिर्फ अच्छा खाना बनाना वाला हो, और ये क्या हो गया 12, सिर्फ आपका अच्छा मतलब खिलाड़ी हो, और ये दोनों लोग हो गए। तो इनको ऐड करोगे तो कितना आएगा, 12 4 16, और 16 और 14 कितना हो गया 30। तो ऑप्शन सी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन पढ़िए, ऐसे खिलाड़ी कितने हैं जो ना तो खाना बना पाते हैं और ना और ना लड़की हैं। आंसर बताइए इसका। चलिए देखते हैं हम क्या पूछा, ऐसे खिलाड़ी कितने हैं, खिलाड़ी पूछा है जो ना तो खाना बना पाते हैं, मतलब रेक्टेंगल में नहीं आने चाहिए, और ना ही लड़की हैं। ठीक है, तो ऐसे कितने लोग हैं, इसमें भी नहीं आना चाहिए और इसमें भी नहीं आना चाहिए, दोनों में नहीं आना चाहिए वो डिजिट, तो एक सिर्फ 12 ही बचा है। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका हो जाएगा करेक्ट। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 16। ऐसी लड़कियां कितनी हैं जिन्हें अच्छा खाना बनाना तो नहीं आता लेकिन वे अच्छे खिलाड़ी हैं। ठीक है, लड़कियों में जाएंगे तो खाना बनाने वाला मतलब रेक्टेंगल में जितने भी आपके डिजिट आ रहे हैं उसे हम क्या करेंगे, नहीं लेना है, क्योंकि उन्हें बोला है कि खाना बनाना नहीं आता लेकिन अच्छी खिलाड़ी हैं। ठीक है, तो ऐसे कितने लोग हैं, लड़कियों में। तो लड़कियां में सिर्फ नौ ही है ऐसी कि जो खिलाड़ी भी है और लड़की भी है और बाकी और किसी से इंटरसेक्शन नहीं है उसका, तो नौ लोग हैं ऐसे, ठीक है। तो ये आंसर हो जाएगा सोलह का ए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन पढ़िए और आंसर दीजिए इसका। क्वेश्चन बोल रहा है यदि निम्नलिखित चित्र में वृत्त फर्स्ट जो पहला है वो किसे डिनोट कर रहा है, इतिहास पढ़ने वाले को, और जो सेकंड है वो किसको डिनोट कर रहा है, हिंदी पढ़ने वाले को, और थर्ड जो है वो किसको डिनोट कर रहा है, एथिक्स पढ़ने वाले को, और आयत जो ये जिसके अंदर ये सब लोग हैं वो किसको डिनोट कर रहा है, स्टूडेंट को, ठीक है। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन बोला निम्न में से कौन सा निष्कर्ष सही नहीं है, आपको बताना है। बोला कुछ विद्यार्थी एथिक्स नहीं पढ़ते, ये बात सही है क्योंकि ये देखिए रेक्टेंगल के अंदर ये तीनों विद्यार्थी हैं, इसमें इंटरसेक्शन है, तो कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जो आपके एथिक्स नहीं पढ़ते हैं, कुछ और पढ़ते होंगे, ठीक है, तो ये आपका सही है। अगला है कुछ एथिक्स पढ़ने वाले विद्यार्थी नहीं है, ऐसा भी है कि कुछ ऐसे एथिक्स पढ़ने वाले विद्यार्थी, कुछ एथिक्स पढ़ने वाले विद्यार्थी नहीं है, मतलब कुछ ऐसे लोग हैं जो एथिक्स पढ़ते होंगे मगर वो विद्यार्थी में नहीं आते, तो ये ऐसा हो सकता है कि ऐसा आपका हो सेवनटीन, ठीक, तो ये भी सही है। जो एथिक्स पढ़ने वाले हिंदी पढ़ते हैं वे विद्यार्थी हैं, तो विद्यार्थी के अंदर सभी हैं, तो जो एथिक्स पढ़ते हैं वो और जो हिंदी भी पढ़ते हैं वो भी विद्यार्थी के ही कैटेगरी में आएंगे, तो ये भी सही है। जो एथिक्स पढ़ने वाले विद्यार्थी नहीं हैं वे इतिहास पढ़ते हैं, ऐसा तो कहीं दिख नहीं रहा है कि जो एथिक्स नहीं पढ़ रहा है, जैसे ये मतलब ये तो पूरे एथिक्स पढ़ने वाले हैं, जो एथिक्स नहीं पढ़ा है वो तो या तो हिस्ट्री भी पढ़ रहा है या तो हिंदी भी पढ़ रहा है और भी सब्जेक्ट पढ़ सकता है। तो ये बोला जो एथिक्स नहीं पढ़ने वाले हैं वो इतिहास पढ़ते हैं, ऐसा है नहीं ये, तो इसलिए ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि जो एथिक्स पढ़ने वाले वो एथिक्स हिंदी भी पढ़ते हैं और एथिक्स इतिहास भी पढ़ते हैं, तो दोनों पढ़ते हैं, यहाँ सिर्फ बोल रहा है कि सिर्फ एक इतिहास पढ़ते हैं, तो इसलिए ये वाला आपका ऑप्शन डी जो होगा वो गलत होगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पे आइए। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन आपसे बोल रहा है यदि केवल इतिहास पढ़ने वालों की संख्या बीस हो, ठीक है, केवल हिंदी पढ़ने वालों की संख्या बीस हो, केवल इतिहास और एथिक्स पढ़ने वालों की संख्या तीस हो, कोई भी दो विषय पढ़ने वालों की संख्या चालीस हो तथा तीनों विषय पढ़ने वालों में एक दस हो तथा केवल इन्हीं तीन विषयों में विद्यार्थियों की कुल संख्या एक सौ बारह है, तो कितने गैर विद्यार्थी एथिक्स पढ़ते हैं? तो इसमें आपको कुछ नहीं करना है, सबको जोड़ दीजिए। केवल केवल वाला है तो बीस प्लस तीस प्लस, ठीक है, बीस ये हो गए, तीस ये हो गए, चालीस आपके दोनों विषय पढ़ने वाले होंगे और दस आपके क्या हो गए, सभी में कॉमन हो गए। तो तीस बीस पचास नब्बे और कौन सा कोई छूट रहा है, हाँ एक बीस और छूट रहा है आपका ट्वेंटी, तो ये कितने हो जाएंगे एक सौ बीस लोग, ठीक है, इतने लोग हो गए। और आपसे पूछ रहा है, बोला क्या गया क्वेश्चन में कि टोटल जो है विद्यार्थियों की जो संख्या है एक सौ बारह ही है, तो गैर विद्यार्थी कितने हो जाएंगे, तो एक सौ बीस में से एक सौ बारह घटा दो तो वो गैर विद्यार्थी हो जाएंगे। वो कितने होंगे, आठ लोग होंगे। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, आसान सा डी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में बोल रहा है अट्ठारह के ही रेफरेंस में, अगर प्रश्न अट्ठारह में ये भी दिया रहे कि सात विद्यार्थी उपयुक्त तीनों में से कोई भी विषय नहीं पढ़ते हैं, मतलब कि आपके पास एक सौ ग्यारह में से सात और कम कर दो, एक सौ बारह में से एक सौ बारह में से सात लोगों को और बाहर कर दो, तो ये जो सात बाहर जाएंगे वो इसी में जुड़ जाएंगे आठ में, तो आठ सात पंद्रह हो जाएगा, तो पंद्रह गैर विद्यार्थी हो जाएंगे। तो ऑप्शन आपका कौन सा सही हो जाएगा, डी सही हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। एक परीक्षा में बीस विद्यार्थी अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए हैं, अट्ठारह हिंदी में हुए हैं अनुत्तीर्ण, अनुत्तीर्ण हुए हैं, सॉरी अनुत्तीर्ण हुए हैं मतलब फेल हुए हैं। अट्ठारह लोग हिंदी में फेल हुए हैं और अड़सठ लोग टोटल पास हुए हैं। टोटल पास कितने हुए हैं, अड़सठ लोग। यदि कक्षा में सौ लोग हैं, मतलब संख्या सौ की है, तो कितने विद्यार्थी दोनों विषय में अनुत्तीर्ण हुए हैं, इसका डायग्राम बनाइए और आप आंसर बताइए। मैं दो मिनट के बाद आपको बताता हूं कि इसका आंसर क्या होगा। कॉपी और पेन ले लीजिए और इसे बनाइए कि ये क्वेश्चन कैसे बनता है। आप अपने दिमाग से सोचिए कि अगर आपके सामने आप नहीं पढ़े हो, अगर ये क्वेश्चन आ गया तो इसे कैसे सॉल्व करोगे। REASONING का मतलब ये होता है कि आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड तुरंत क्लिक करे और तुरंत आप किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करें, क्योंकि REASONING को मानसिक अभिरुचि बोला जाता है आपको, तो आपकी जो मानसिक क्षमता है उसी के हिसाब पे डिपेंड करता है। इसमें ना कोई फॉर्मूला होता है और ना ही कोई ट्रिक होता है। कुछ ही चैप्टर होते हैं जो इन पे चलते हैं, बाकी आपके सब दिमाग पे ही डिपेंड करता है। इसीलिए बाकी सब कुछ हट जाए, REASONING आपका हर एक एग्जाम में कॉमन होता है। चलिए कर लिए होंगे, चलिए देखते हैं हम इसके आंसर को। डायग्राम बनाएंगे हम तीन, क्योंकि हैं सब्जेक्ट तीन, दो, ठीक है, तीन नहीं दो ही सब्जेक्ट हैं। इसमें क्या है आपका, एक है इंग्लिश और एक है आपका हिंदी।
ठीक है, इसमें पहले देख लेते हैं कि दोनों में पूछा ना, दोनों में फेल होने वाले लोगों की संख्या हम एक्स मान लें। ठीक है, एक परीक्षा में 20 विद्यार्थी अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुए हैं, तो केवल अंग्रेजी में होने वाले कितने हो जाएंगे, 20 माइनस एक्स, क्योंकि पूरा तो ये अंग्रेजी में उत्तीर्ण वाला पूरा होगा, पूरा सर्किल में 20 माइनस एक्स प्लस एक्स। ठीक है, तो केवल अंग्रेजी में 20 माइनस एक्स, तो केवल हिंदी में कितने हो जाएंगे, 18 माइनस एक्स। अब 100 में से 68 लोग पास हो गए हैं तो फेल कितने होंगे भैया, 32 लोग। 32 लोग आपके फेल होंगे कैंडिडेट। तो ये आपका हम जो डायग्राम बनाए हैं वो फेल बेसिस पे बनाए हैं। तो फेल बेसिस पे देख लेते हैं, टोटल स्टूडेंट फेल का ही यही तो होंगे, ये प्लस ये प्लस ये, यही होंगे टोटल स्टूडेंट फेल के। तो 20 minus x plus x plus eighteen minus x बराबर किसके हो जाएगा, 32 के। ये एक्स कैंसिल हो जाएगा और 20 10 30 38 हो जाएगा, माइनस एक्स इक्वल्स टू बत्तीस। तो 38 माइनस बत्तीस बराबर एक्स, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स की वैल्यू हो जाएगी 6। तो आंसर इसका 6 हो जाएगा, मतलब 6 लोग क्या हैं, दोनों सब्जेक्ट में फेल हैं। अगले क्वेश्चन को पढ़िए और उसे सॉल्व करिए, तब तक मैं रफ कर लेता हूँ और उसके आंसर बताने की कोशिश करिए, और फिर लास्ट में मैं बताऊँ तो मैच करिए कि आपने सही किया है या पूरा का पूरा डुबा दिया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 21 पढ़िए। 100 विद्यार्थी की कक्षा में हुई एक परीक्षा में 10 विद्यार्थी अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुए हैं, 10 हिंदी में हुए हैं तथा गणित में 10 विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए हैं। यदि तीनों विषय में अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या 3 है तथा कुल अनुत्तीर्ण छात्र 77 हैं, तो कितने विद्यार्थी कोई भी दो विषय में अनुत्तीर्ण हुए हैं? लगाइए, थोड़ा अलग है उससे, उसके टाइप से नहीं है ये, थोड़ा सा उससे बोल सकते हो टफ है या हार्ड है, थोड़ा मॉडरेट बोल सकते हो। लगाइए, फिर देखते हैं हम इसे। चलिए देख लेते हैं क्या क्या है इसमें। 10 विद्यार्थी अंग्रेजी, हिंदी और गणित, तीन विषय हैं इसमें, अंग्रेजी, हिंदी और आपका गणित। ये इंग्लिश हो गया, ये हिंदी हो गया आपका, और ये हो गया आपका मैथ्स। बोल रहा है इसमें 10 विद्या, पहले तो मेन पॉइंट जो है जहां से करना है कि तीनों का इंटरसेक्शन हमें मिल जाए। बोला है कि यदि तीनों विषय में अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या 3 हो, तो मतलब ये जो है तीनों में फेल होने वाले कितने लोग हैं, फेल बेसिस पे ये डायग्राम है, ठीक है, 3 है, तो यहाँ तो 3 हो गया।
अब बोल रहा है कि टोटल सतहत्तर लोग पास हुए हैं, तो सौ में से जब सतहत्तर पास हुए हैं तो फेल कितने हुए होंगे, तेईस लोग फेल हुए होंगे। ठीक है, तो ये फेल वाले पे बोलते हैं, ये तीन तो तीनों में फेल हैं। ठीक है, तो अब इसको हम मान लेते हैं x, इसको मान लेते हैं y, इसको मान लेते हैं z। मतलब मैथ्स और हिंदी में फेल होने वाले कौन है, z हो जाए। मैथ्स और इंग्लिश में फेल होने वाला y और मैथ और हिंदी में, इंग्लिश और हिंदी में फेल होने वाला x, इनको मान लेते हैं। अब बोला है कि एक परीक्षा में दस विद्यार्थी अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुए हैं, तो अंग्रेजी वाला सर्किल तो पूरा है ये, जिसमें क्या क्या आ रहा है, y आ रहा है, थ्री आ रहा है, z आ रहा है, तो ये टोटल और प्लस ये भी एरिया आ रहा है, ये तो सबके साथ इंटरसेक्शन में है, ये भी एरिया है, तो इन सबका सम कितना है, दस है। तो हम ये कितना होगा आपके पास जो ये बचेगा, तो ये पूरा पूरा सर्किल की वैल्यू दस है, तो दस में से तीन जाएगा तो सात, सात माइनस एक्स प्लस वाई होगा ये। ठीक है, उसी तरह से हिंदी वाले में दस है, तो दस में से तीन चला जाएगा, ये तीन तो सब में कॉमन है, तो सात माइनस एक्स प्लस जेड हो जाएगा। उसी तरह से इस मैथ्स वाले में तीन चले जाएंगे, इसमें भी दस ही लोग हैं, तो सात माइनस वाई प्लस जेड हो जाएगा। ठीक है, तो अब नंबर ऑफ कैंडिडेट, ठीक है, जो फेल हुए हैं टोटल, तो सबको जोड़ लो, एक तो करोगे seven minus x plus y plus, ठीक है, seven minus x plus z plus seven minus y plus z plus में ये x y z plus three, x y z plus three. अब सभी को खोल लो तो सेवन सात सात चौदह सत्रह के इक्कीस, ये तो आपका इक्कीस आ ही जाएगा टोटल, सबको कर लो ये सात सात चौदह सत्रह के इक्कीस, और इन सबको बॉक्स खोलोगे तो minus x minus y minus x minus z minus y minus z plus x plus y plus z plus three, तो एक्स वाई जेड ये तीनों किसी से कैंसिल हो जाएंगे, बचेगा क्या माइनस में इक्कीस प्लस तीन चौबीस, माइनस कॉमन ले लो तो x plus y plus z आपका बचेगा इक्वल टू किसके बराबर होगा, ये फेल कैंडिडेट के बराबर होंगे तेईस, तो चौबीस माइनस तेईस करेंगे तो हमें x plus y plus z की वैल्यू आ जाएगी कितनी, एक। ठीक है, x plus y plus z की वैल्यू आ गई एक। तो आपको बताना है कि दो विषयों में अतृण अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या, तो जैसे x प्लस थ्री किसमें है ये लोग फेल? इंग्लिश और हिंदी में। उसी तरह y प्लस थ्री ये किसमें है आपके? मैथ्स और इंग्लिश में। और z प्लस थ्री ये किसमें किसमें फेल है? हिंदी प्लस मैथ में फेल है। इन सबको हम प्लस कर दें तो आ जाएगा क्या? X plus y plus z तीन तीन छः तीन नौ, ठीक है। तो x plus y plus z की वैल्यू कितनी है? वन प्लस नाइन, तो कितना हो जाएगा? टेन। तो दस लोग तो भैया ऐसे हैं टोटल के मिला के कि वो क्या हुए हैं, दो विषय में अनुत्तीर्ण हुए हैं। तो ये हो गया आपका पूरा का पूरा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पढ़िए, तब तक मैं रफ करता हूं और पढ़ते से ही लगाइए उसे, ठीक है। पढ़ने के साथ साथ क्वेश्चन को लगाइए। क्वेश्चन क्या है, यदि सौ विद्यार्थियों की एक कक्षा में दस विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए हैं, ठीक है, अंग्रेजी में दस विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए हैं, हिंदी में बारह विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए हैं और इतिहास में आठ विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए हैं। अगर कोई भी अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुआ विद्यार्थी इतिहास में अनुत्तीर्ण नहीं हुआ है तथा अंग्रेजी में अंग्रेजी और हिंदी दोनों विषय में अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या चार है, तो इतिहास और हिंदी दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या बताइए यदि कुल उत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या चौहत्तर है। चलिए इसका जो डायग्राम बनेगा वो अलग बनेगा। इसमें जो जो पॉइंट है मेन, सौ विद्यार्थी हैं जिसमें से चौहत्तर लोग क्या हैं आपके पास हो गए हैं, तो फेल कैंडिडेट कितने हो गए आपके पास? छब्बीस लोग, हंड्रेड माइनस सेवेंटी फोर, छब्बीस लोग आपके फेल कैंडिडेट हो गए। उसके बाद से बोला कि अंग्रेजी में दस विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हैं, और एक पॉइंट और जहां से नोट करना है आपको कि दोनों अंग्रेजी और हिंदी दोनों विषय में अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या चार है। तो ये बना लेते हैं अंग्रेजी और हिंदी, ठीक है, तो ये इंग्लिश वाला हो जाएगा और ये आपका हिंदी हो जाएगा। तो इसमें जो संख्या ये जो दिया है वो चार दिया हुआ है इनके बीच का, ठीक। और बोल क्या, और एक चीज और बोल रहा है कि अगर कोई भी अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुआ विद्यार्थी, ठीक है, इतिहास में अनुत्तीर्ण नहीं हुआ है, मतलब कि जो यहाँ अनुत्तीर्ण हुए हैं वो इतिहास में नहीं हुए, वो अलग से हुए हैं, ठीक है, वो इतिहास में वो अलग से हुए हैं। ठीक, तो आपको बताने किसकी संख्या है, हिंदी, इतिहास और हिंदी दोनों में। तो इतिहास और हिंदी का इंटरसेक्शन ये होगा, ये बताना है आपको। इसको हम क्या मान लेंगे, एक्स मान लेते हैं, इसे हम मान लेते हैं एक्स, जिसे हमें निकालना है। इसके और इसके बीच में कोई इंटरसेक्शन नहीं, उसने बोला है कि कोई भी इसमें और इसमें ऐसा कोई नहीं है कि जो दोनों में फेल हुए हों, इंग्लिश और आपके जो ये क्या है आपका हिस्ट्री है। ठीक है, अब आ गया होगा आपको डायग्राम समझ में, तो आप बना लोगे। ये चार है, इसमें बोला अंग्रेजी में दस विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए हैं, तो यहाँ से चार घटा दो तो ये छः हो जाएगा। ठीक, और हिंदी वाले केस में आते हैं, हिंदी वाले में कितने विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए हैं, बारह, बारह अनुत्तीर्ण हुए हैं, तो बारह में से चार घटा दो आठ, और एक्स इसमें अनुत्तीर्ण होगा हिस्ट्री वाले में, तो एट माइनस एक्स, ये होंगे सिर्फ केवल हिंदी में अनुत्तीर्ण वाले। चार तो यहाँ चले गए, आठ में से ये भी घटा देंगे तो वो हो जाएगा। हिस्ट्री वाला देख लेते हैं, बोला इतिहास में आठ विद्यार्थी अनुत्तीर्ण हुए हैं, तो ये जो बचा खाली केवल हिस्ट्री में अनुत्तीर्ण वाले कितने हो जाएंगे, आठ माइनस एक्स। अब ये सब फेल कैंडिडेट का डायग्राम बना है, सबको प्लस कर लो भैया, छः प्लस चार, ठीक है, plus eight minus x plus x plus eight minus x equal to छब्बीस, छः चार दस, ये आपका कैंसिल हो जाएगा, सोलह माइनस एक्स इक्वल टू छब्बीस, तो एक्स इधर चला जाएगा, छब्बीस ये हो जाएगा, एक्स यहाँ आ जाएगा, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा आपका, छब्बीस माइनस एक्स की वैल्यू हो जाएगी छब्बीस माइनस छब्बीस, एक्स का वैल्यू आ जाएगा जीरो। मतलब ऐसे कोई व्यक्ति नहीं होगा, ये एक्स की वैल्यू जो होगी वो जीरो होगी, यहाँ ऐसा कोई नहीं होगा जो हिंदी और हिस्ट्री में फेल होगा। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस पे बढ़ते हैं। तेईस नंबर क्वेश्चन देखिए ध्यान से और इसके आंसर को करते हैं, पढ़िए और इसे अपने तरीके से करने की कोशिश करिए। अभी तक मैंने इतने क्वेश्चन करा दिए हैं, कुछ तो तरीका आपको पता चल ही गया होगा कि कैसे इस टाइप के क्वेश्चन को करते हैं। सौ विद्यार्थी की एक कक्षा में बीस विद्यार्थी अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुए हैं, दस इतिहास में और दस केवल हिंदी में अनुत्तीर्ण हुए हैं। यदि इतिहास में अनुत्तीर्ण प्रत्येक विद्यार्थी अंग्रेजी में भी अनुत्तीर्ण था तो कितने विद्यार्थी उत्तीर्ण थे, ये पूछा है। कंडीशन अलग है, थोड़ा सा डिफरेंट है उससे, दिमाग आपको थोड़ा सा लगाना है, जो सेंटेंस बोला है बस आपका आंसर निकल आएगा, बहुत टफ नहीं है। ठीक, तो कहाँ लगाना है दिमाग, ये पॉइंट देखिए। टोटल इसमें सौ विद्यार्थी हैं, कौन सा क्वेश्चन करा रहे हैं आप लोगों को? तेईस नंबर क्वेश्चन करा रहे हैं ना। सौ विद्यार्थी हैं, बीस विद्यार्थी अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हुए हैं और दस इतिहास में और दस केवल हिंदी में। ठीक, यदि इतिहास, ये पॉइंट, इतिहास में अनुत्तीर्ण प्रत्येक विद्यार्थी अंग्रेजी में भी अनुत्तीर्ण है, मतलब जितने इतिहास में अनुत्तीर्ण है उतने ही अंग्रेजी में है, तो इसका डायग्राम क्या हो जाएगा आपका? इतिहास में कितने लोग फेल हैं? दस लोग, और अंग्रेजी में कितने हैं? बीस, तो बीस तो ज़्यादा हो गया, तो बीस वाला बड़ा, तो इसी बीस में ये भी दस इंक्लूड हो जाएगा, तो हमें उसे अलग से काउंट करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो इसे क्या हम बोलेंगे, ये कौन से हैं? ये आपके जो फेल हुए हैं वो हिस्ट्री वाले हैं और ये जो हैं इंग्लिश वाले हैं, और अलग से कौन है कि दस लोग हिंदी में फेल हुए हैं। तो टोटल फेल कैंडिडेट निकाल लो, तो टोटल फेल कैंडिडेट तुम्हें कितना दिख रहा होगा? अब इसे मत जोड़ लेना कि दस बीस दस तीस, ठीक है, बीस दस तीस दस चालीस मत कर देना इसे भी जोड़ के, क्योंकि ये जो दस हुए हैं हिस्ट्री में फेल, वो पूरे के पूरे इंग्लिश में भी फेल हुए हैं, तो नंबर तो वही हुआ क्योंकि यह हाईएस्ट है। तो हम लेंगे फेल कैंडिडेट कितने होंगे, बीस और दस ये, तो टोटल फेल कैंडिडेट तीस होंगे, तो सौ में से तीस घटा दोगे तो पास कैंडिडेट कितने होंगे, सत्तर लोग। आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पढ़िए और उसे आंसर दीजिए। बोला किसी सम्मेलन में कुल सौ कुल सौ प्रतिभागियों में से सत्तर भारतीय हैं। यदि कुल प्रतिभागियों में साठ शाकाहारी हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही होगा? चलिए मानिए सौ ये हैं, सौ में क्या है, सत्तर आपके भारतीय हैं, इंडियन है, तो तीस आपके अलग हो जाएंगे। अब इसमें बोल रहा है कि कुल प्रतिभागियों में मतलब सौ में ही आपके साठ लोग शाकाहारी हैं, ठीक है, शाकाहारी हैं, चालीस लोग आपके क्या हो जाएंगे, अलग हो जाएंगे, मांसाहारी हो जाएंगे। ठीक, तो अब इसमें हमें स्टेटमेंट पढ़ना है और बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत है। बोला है कम से कम आपका तीस भारतीय प्रतिभागी शाकाहारी हैं, कम से कम। तो यहां देखिए जो साठ है और यहाँ सत्तर लोगों की संख्या है। तो ऐसा हो सकता है कि ये ये कैंडिडेट पूरे के पूरे उसमें भारतीय हों और पूरे के पूरे आपके शाकाहारी हों। तो ये हम कह सकते हैं क्योंकि इसमें इससे ज़्यादा तो हो नहीं रहा, ऐसा तो यहाँ बोल नहीं रहा है। यहाँ सिर्फ तीस का जिक्र किया, अस्सी तो किया नहीं, अस्सी करता तब तो दिक्कत हो सकती थी कि भारतीय प्रतिभागी शाकाहारी हैं कि नहीं है। तो साठ में से हम जब तीस घटा देंगे तो तीस बचेगा, ठीक। तो तीस टोटल तो साठ लोग शाकाहारी हैं, तो अभी भी हमारे पास जो है तीस ऐसे हैं पर जो शाकाहारी हैं। टोटल में से साठ में से अगर मैं तीस मान लूँ कि हमारे शाकाहारी जो हैं भारतीय हैं, ठीक, तीस लोगों को, तो ये हमारे क्या हो जाएंगे, ये जो अलग थे साठ में से तीस, इसको हम माइनस कर दें कि ये लोग हों तभी हमारे तीस बचे, तो वो तीस क्या होंगे, इंडियन ही तो होंगे, ठीक। तो ये हमारा जो है पहला कथन वो तो सही है एकदम हंड्रेड परसेंट, क्योंकि सौ ही लोग हैं, तीस लोग विदाउट भारतीय हैं, उसको घटा दो साठ में से तो तीस बचे तो वो भारतीय ही होंगे। अगला है कम से कम दस भारतीय प्रतिभागी जो होंगे वो क्या होंगे, मांसाहारी होंगे। ये भी देख लेते हैं, चालीस लोग मांसाहारी हैं, चालीस में से तीस जो भारतीय नहीं है उसे घटा दें तो हमारे पास कितना बचा, दस तो मिनिमम बचा ही बचा। और वो भी बोल रहा है स्टेटमेंट टू भी कम से कम दस भारतीय प्रतिभागी ऐसे हैं जो मांसाहारी हैं, ये भी सही है। तो आपके दोनों स्टेटमेंट सही हैं, तो ऑप्शन सी इसके क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 25, ठीक, पढ़िए उसे और क्या बोल रहा है आप उसका आंसर दीजिए। बोल रहा है किसी क्लब के सभी सदस्य मुंबई गए और एक होटल में रुके। पहले दिन 80% खरीदारी के लिए गए और 50% पर्यटन के लिए गए, घूमने के लिए कोई 50% गए, जबकि 10% ने होटल में विश्राम किया। उपयुक्त आंकड़ों में निम्नलिखित में से कौन सा निष्कर्ष निकलता है, ये बताना है आपको। पहला आपका दिया गया है निष्कर्ष के तौर पे कि 40% सदस्य खरीदारी के साथ साथ पर्यटन के लिए भी गए, ठीक है। और सेकंड दिया 20% सदस्य केवल, लिख दिया है एक सेंटेंस आ गया आपके निष्कर्ष में, केवल खरीदारी के लिए गए, ठीक है। अब देखते हैं इसे कि कैसे करें, ठीक। टोटल 100% हम मान लेते हैं, 100% में 10% तो आपके कहाँ रुक गए, होटल में ही रुक गए, तो 90% लोग ऐसे हैं जो होटल से बाहर गए हुए हैं। हम मान लें 90% ऐसे हैं जो होटल से बाहर गए हुए हैं। अब उन्हीं में कुछ लोग खरीदारी करेंगे और उसी में कुछ लोग आपके क्या होंगे, घूमने जाएंगे।
तो अब मैं बना देता हूँ एक डायग्राम जिसमें मैं बता दूं आपसे कि जैसे बोला है पहला निष्कर्ष, इसको देखते हुए कि 40 परसेंट सदस्य खरीदारी के साथ साथ पर्यटन करते हैं। मतलब मैं ऐसा बना दूं ये 40 परसेंट यहाँ कि ये लोग, एक तो ये हो गया आपका क्या खरीदारी वाला और ये वाला पर्यटन हो गए। तो 40 परसेंट ऐसे लोग हैं जो खरीदारी भी करते हैं और साथ साथ पर्यटन भी, मतलब घूमते भी हैं। इसी पहले निष्कर्ष पे डायग्राम बना रहे हैं, देखिए सही होता है कि नहीं हमारा ये निष्कर्ष। तो इस पूरे खरीदारी करने के लिए कितने गए थे, 80 लोग, तो 40 और बचेंगे यहाँ पे 40 परसेंट, तो 40 प्लस 40 80 हो जाएगा। पर्यटन के लिए कितने गए थे भाई साहब, पचास परसेंट लोग, तो 10 परसेंट ये हो जाएगा। तो मतलब पर्यटन में केवल पर्यटन वाले 10 परसेंट हो जाएंगे। तो ये फॉलो कर रहा है पूरा, क्योंकि देखो 40 प्लस 10 ये पर्यटन क्या हो गया और 40 प्लस 40 80, ये डायग्राम पूरा फॉलो कर रहा है, तो ये निष्कर्ष हमारा निकलेगा, ये तो सही हो गया। मगर जो सेकंड बोल रहा है कि 20 परसेंट सदस्य केवल खरीदारी के लिए गए, यहाँ आपका क्या है, केवल खरीदारी के लिए कितने परसेंट हैं लोग, 40 परसेंट लोग, ठीक है। टोटल यहाँ बोला 80 परसेंट, और मिनिमम से मिनिमम भी 40 परसेंट लोग खरीदारी करेंगे, 20 परसेंट लोग नहीं, ठीक है। 20 परसेंट करेंगे तो हमारा सही से जो है वो एक्यूरेट बैठ नहीं पाएगा, तो ये हमारा गलत हो जाएगा सरासर। तो हमारा जो ऑप्शन होगा वो कौन सा सही होगा, ऑप्शन ए सही होगा, केवल पहला निष्कर्ष निकलता है। क्वेश्चन नंबर 26 पे चलते हैं, क्वेश्चन पढ़िए और आंसर दीजिए। यूपीएससी यूपीएससी 2019 का क्वेश्चन है ये, ठीक है। छब्बीस नंबर, किसी समूह में पंद्रह व्यक्ति हैं जिनमें से सात फ्रेंच पढ़ सकते हैं, आठ अंग्रेजी पढ़ सकते हैं, ठीक है। पंद्रह व्यक्ति जिनमें से सात फ्रेंच पढ़ सकते हैं, आठ अंग्रेजी पढ़ सकते हैं, जबकि तीन इन दोनों भाषाओं में कोई भी भाषा नहीं पढ़ सकते, ठीक है। कितने व्यक्ति एक भाषा पढ़ सकते हैं, इसमें पूछा है आपसे कितने व्यक्ति एक भाषा पढ़ सकते हैं, ठीक है। पहले दिया होता था आपसे, इसमें बोला है जो तीन दोनों भाषाओं में पढ़ सकते हैं, दोनों भाषा पढ़ सकते हैं, भाषा नहीं पढ़ सकते हैं, सॉरी, बोला है तीन लोग दोनों भाषा नहीं पढ़ सकते हैं। अब मैक्सिमम आपके जो इन्फॉर्मेशन दिया है वो पढ़ सकते में दिया है, तो हम डायग्राम भी जहां मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन दिया होता है उसी पे बनाते हैं। जो मैं हम लोगों ने अभी 21-22 क्वेश्चन किया जिसमें अनुत्तीर्ण अनुत्तीर्ण विद्यार्थी की इन्फॉर्मेशन ज़्यादा दी थी, तो डायग्राम हमने अनुत्तीर्ण पे बनाया क्योंकि उसकी डाटा ज़्यादा दिया हुआ था क्वेश्चन में। और यहाँ पे भी हम डायग्राम किस पे बनाएंगे, जिस पे पढ़ सकते हैं, नहीं पढ़ सकते का सिर्फ एक दिया है। तो चलिए ये हो गया फ्रेंच, ठीक है, और कौन है? फ्रेंच पढ़ने वाले हैं और अंग्रेजी पढ़ने वाले, इंग्लिश पढ़ने वाले। तो हम मान लेते हैं कि एक्स लोग ऐसे हैं, ठीक है, जो दोनों भाषा पढ़ते हैं, ठीक। तो फ्रेंच पढ़ने वाले कितने हो जाएंगे? सेवन माइनस एक्स केवल फ्रेंच पढ़ने वाले, और केवल अंग्रेजी पढ़ने वाले, टोटल अंग्रेजी पढ़ने वाले आठ हैं, तो केवल अंग्रेजी पढ़ने वाले आठ माइनस एक्स हो जाएंगे, ठीक। तो आठ माइनस एक्स, इसके बाद ये टोटल किसके बराबर होगा? किसी समूह में पंद्रह व्यक्ति हैं और उसमें से कितने लोग, तीन लोग दोनों भाषाओं में कोई भी भाषा नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। अब ये टोटल सबके हम क्या किसके अप्रोक्स गिनाएंगे? सबको seven x plus x, seven minus x plus x, eight minus x, ठीक है, प्लस एक्स, ठीक, प्लस और क्या प्लस करोगे, तीन इक्वल टू पंद्रह। ये तीन क्यों प्लस किए? हमें पंद्रह के बराबर करना है। तो देखो यहाँ पे जो पढ़ने वाले लोग हैं वो कितने हैं, सेवन माइनस एक्स केवल फ्रेंच पढ़ते हैं, एक्स हो गया जो दोनों लोग पढ़ते हैं, एट माइनस एक्स जो इंग्लिश केवल पढ़ते हैं, और ये एक एक्स हो चुका था एक बार यहाँ पे, ठीक है, तो इसे हटाते हैं। प्लस तीन क्यों किए? प्लस तीन ये है जो कोई भी विषय, मतलब दोनों विषय नहीं पढ़ते हैं, ठीक है, ये दोनों विषय नहीं पढ़ने वाले हैं, तो ये भी तो उसी पंद्रह में इंक्लूड है, तभी तो ये पूरा पंद्रह के बराबर होगा। अब इसे सॉल्व कर लेते हैं, तो आठ सात पंद्रह माइनस एक्स प्लस तीन इक्वल टू पंद्रह, तो पंद्रह तीन अट्ठारह माइनस एक्स इक्वल टू पंद्रह, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अट्ठारह माइनस पंद्रह तीन, ठीक है, अट्ठारह माइनस पंद्रह आपकी वैल्यू तीन हो गई। और आपसे पूछा क्या है इसमें, क्वेश्चन देख लेते हैं, एक भाषा पढ़ सकते हैं, सिंगल भाषा पढ़ने के लिए पूछा है आपसे, तो x की वैल्यू तो तीन हो गई। अब सिंगल भाषा कौन कौन है, जैसे ये केवल फ्रेंच पढ़ने वाले और केवल अंग्रेजी पढ़ने वाले, तो केवल फ्रेंच पढ़ने वाले कितने लोग हैं, सेवन माइनस एक्स, एक्स की वैल्यू कितनी है तीन, तो सात में से तीन जाएगा तो कितना बचेगा चार। और इंग्लिश पढ़ने वाले केवल कितने हैं, आठ माइनस एक्स मतलब आठ माइनस तीन मतलब आपका पाँच, तो दोनों को ऐड कर दो तो पाँच चार नौ, तो ऑप्शन कौन सा होगा इसमें, ऑप्शन बी होगा करेक्ट, ठीक। तो ये हुआ, चलिए इसे रफ करते हैं, तब तक आप लोग अगला क्वेश्चन पढ़िए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, हॉकी खेलने के लिए उन्नीस लड़के आए हैं, उनमें से ग्यारह हॉकी की कमीज पहने हुए हैं, ठीक है, और चौदह हॉकी की पैंट पहने हुए हैं, मतलब कुछ लोग हॉकी की पैंट पहने हैं और कुछ सिर्फ पैंट पहने हैं। एक भी लड़का ऐसा नहीं है जिसने कमीज या पैंट न पहनी हो। पूरी वर्दी पहनने वाले लड़कों की संख्या क्या है? ठीक है, आपको ये बताना है। बताइए आप लोग, सभी लोग आंसर बताइए इसका क्या होगा। उसके बाद मैं बताता हूं, फिर आप लोग चेक करिएगा कि आपका आंसर क्या होगा। ये भी डायग्राम पे ही है, मैंने इसीलिए सर्कल खोल के छोड़ दिया है। डायग्राम बनाइए और जो भी बोला जाए उसे। चलिए आ गया होगा आपका आंसर, तो अब देख लीजिए, चेक कर लीजिए मेरे से। कितने लोग हैं टोटल? उन्नीस लोग हैं। ग्यारह लोग हॉकी की पैंट पहनते हैं, पैंट वाला आपका ये हो गया, और कमीज वाला, ठीक है, आपका जो है ग्यारह लोग कमीज पहनते हैं। और कोई भी ऐसा नहीं है जो कोई भी अलग से पूरे वो पहनता हो, ठीक। तो इसमें अब क्या आएगा वो आपको देखना है। ग्यारह लोग हॉकी को कमीज पहनते हैं, चौदह लोग पैंट पहनते हैं, टोटल उन्नीस हैं, तो ग्यारह प्लस चौदह, चार एक पाँच, एक एक दो पच्चीस, तो टोटल आपके पास उन्नीस है, यहाँ पच्चीस हो गए। तो पच्चीस में से उन्नीस घटा दो, कितना बचा? छः। तो छः लोग तो एक्स्ट्रा हो रहे हैं, मतलब छः लोग ही ऐसे होंगे जो लोग कॉमन होंगे। वही पूछा है आपसे कि पूरी वर्दी पहनने वाले, पूरी वर्दी कौन होगा? पैंट और कमीज जब मिल जाएंगे तभी होगा। तो पूरी वर्दी वाला पूछा है आपसे, तो पहले तो आप इन सबको ऐड कर लो, ग्यारह और चौदह पच्चीस हो गया, टोटल उन्नीस ही लड़के हैं, तो छः कितने एक्स्ट्रा हुए? छः। तो छः ऐसे होंगे जो फुल ड्रेस में होंगे, तो यहाँ आप रख दो छः, ठीक है। तो यहाँ यहाँ पे कितना हो गया ये टोटल? कमीज वाले कितने थे? ग्यारह, तो छः पाँच ग्यारह, और पैंट वाले कितने थे? तो आठ छः चौदह। तो ये आपका हो जाएगा अरेंजमेंट। तो टोटल कितने हुए? छः लोग ऐसे फुल ड्रेस वाले। आंसर ट्वेंटी सेवन का सी होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट बोल रहा है आकृति पर विचार कीजिए, ए उस संख्या जो तीनों आकृतियों में है, मैं उसे उन संख्याओं का योग जो केवल त्रिभुज में है को घटाने पर प्राप्त संख्या है। आपसे पूछ रहा है कि इस पे विचार करिए फिगर पे, ये उस संख्या जो तीनों आकृतियों में है, ये कोई एक संख्या है जो तीनों आकृतियों में है, तो तीनों आकृतियों में कौन सी ऐसी संख्या है जो तीनों में हो? चार ही है जो सब में कॉमन है। चलो लिख लिए। उसके बाद उन संख्याओं का योग जो केवल त्रिभुज में है, त्रिभुज में कितनी संख्याएं हैं? केवल त्रिभुज में पांच और तीन, बाकी सब तो रेक्टेंगल में है, स्क्वायर और आपके इसमें सर्कल में भी है, तो केवल त्रिभुज वाली पांच और तीन आठ से माइनस करने पे क्या आएगा? वही पूछा है, माइनस चार आएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? ए, ऑप्शन ए। अगला है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, नीचे दिए गए चित्रों में लाभ, लाभांश और बोनस को दर्शाने वाला सबसे अच्छा संबंध कौन सा है? सबसे अच्छा VENN DIAGRAM क्या है आप बताइए, आंसर बताइए फिर मैं बताता हूं। देखिए लाभ, लाभांश और बोनस, ये क्या होते हैं? लाभ हुआ चाहे लाभांश हुआ, ये सब किसके कैटेगरी में आएंगे? एक बोनस के कैटेगरी में आएंगे। ये जो भी चीज़ें होती हैं ये सभी बोनस होते हैं। तो ये ऑप्शन क्या इसका होगा? सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन थर्टी, निम्न आरेख में से कौन सा यात्रियों, रेलगाड़ी एवं बस के बीच सबसे अच्छा संबंध प्रदर्शित करता है? एमपीपीसीएस 2012 का क्वेश्चन है, आसान सा क्वेश्चन है। यात्री, रेलगाड़ी एवं बस, तीनों में आपको संबंध स्थापित करना है। देखो आप मानो यात्री हो तो आप दोनों से जाना पसंद करोगे, ठीक है। तो यात्री का ये हो जाएगा डायग्राम, ये कुछ यात्री हो सकता है रेलगाड़ी पसंद करते हैं और कुछ आपके बस पसंद करते हो, ठीक है, बस पसंद करते हो, कुछ लोग ट्रेन में ट्रेवल करना पसंद करते हो। तो ये आपका डायग्राम बनेगा, तो ऑप्शन डी हो जाएगा इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट रिप्रेजेंटेशन। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन को थोड़ा मिनिमाइज करते हैं, पढ़िए इसे और आंसर दीजिए। लास्ट है इकतीस से तैंतीस नंबर क्वेश्चन। नीचे दी गई एक आकृति में चार वृत्त एक दूसरे को काटते हुए हैं, उसमें आपको जो भी दिया हुआ है आप डायरेक्शन पढ़ लीजिए, आसान सा है, डायरेक्शन में कोई दिक्कत नहीं है। और आपसे सीधे डायरेक्ट क्वेश्चन पे आइए, क्वेश्चन पढ़िए और आंसर दीजिए। कौन सी संख्या सभी चार गुणों वाले व्यक्तियों को दर्शाती है? सिंपल सा क्वेश्चन जो सभी में, कितने डायग्राम है आपके? चार सर्किल हैं, चारों सर्किल देख लीजिए, एक दो तीन चार, चारों में जो कॉमन हो वही होगा इसका आंसर। क्या है? ट्वेंटी।
यही ऐसा है जो सब में है, तो इसका आंसर हो जाएगा कौन सी संख्या सभी चारों गुणों को दर्शाती है, मतलब 20, answer 20, option C. Question number 32, सबसे अधिक संख्या वाले व्यक्ति का गुण है। तो क्या करो, कुछ नहीं करना है इसमें, सभी का, जैसे ईमानदार है तो ईमानदार में जितने हैं 20 प्लस 11 प्लस 14 प्लस 10, ठीक, प्लस 13 प्लस 15 प्लस 17, सभी ऐड कर लो। तो सभी के ऐड करोगे तो ईमानदार वाले में जितने होंगे वही ज़्यादा होगा, ठीक है। इसका जो आएगा सम 100 के अप्रॉक्स आएगा, बाकी सब 100 से कम ही होंगे। तो ये इसका जो होगा सबसे ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा गुण वाले व्यक्ति इसी में है, किसमें, ईमानदार में है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 33, कितने व्यक्ति ईमानदार एवं बुद्धिमान दोनों गुण रखने वाले हैं? देख लेते हैं क्वेश्चन डायग्राम में, ईमानदार और बुद्धिमान पूछा है आपसे, तो ईमानदार और बुद्धिमान रखने वाले कितने लोग हैं, जोड़ लो, इन दोनों सर्किल में आने चाहिए, इसमें और इसमें, तो कितने हैं, 20 प्लस 11 प्लस 14 प्लस 10, देखो 20 11 14 10, ये इस वाले में पूरे में कॉमन है, ये इस पोर्शन में कॉमन है जो ईमानदार और बुद्धिमान के बीच इंटरसेक्शन है। तो इन्हें जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, 55। टोटल 55 लोग ऐसे हैं जो ये दोनों गुण रखते हैं। तो ऑप्शन कौन सा इसमें सही होगा? ये क्वेश्चन आयोग जो एमपीपीसीएस में कराया गया था, इसे आयोग ने सबको फुल मार्क्स दिया था क्योंकि इसमें ऑप्शन दिया नहीं गया था, ठीक है, इसमें सभी को फुल मार्क्स मिला था, ठीक। इसका आंसर 55 होगा जो दिया नहीं गया था ऑप्शन में। क्वेश्चन नंबर 34 पे पहुंचते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा चित्र अध्यापक, महिला और मां के बीच सबसे अधिक सही संबंध को दर्शाता है? बताइए, बनाइए खुद डायग्राम को और चेक करिए कि इसमें से आपका क्या कोई डायग्राम बन पा रहा है या नहीं बन पा रहा है। बना लिए? इतना ही समय मिलेगा जितना मैं आपको दे रहा हूं। चलिए, यह है आपका पूरा का पूरा कैंडिडेट। इसमें क्या बोला है, अध्यापक, महिला और माँ। तो किसके किसके बीच में ऐसा लग रहा है कि क्लास बनेगा, महिला और माँ, क्योंकि जितनी महिलाएं होंगी उसी के अंत, के अंतर्गत आएंगी, ठीक है। महिला एक बड़ा क्लास होगा जिसमें माँ आएगी, ठीक है, जितनी माँ ही होंगी वो पूरी की पूरी लोग क्या होंगी, महिलाएं ही होंगी, और तो कोई होगा नहीं। प्लस और क्या बोला, अध्यापक। अध्यापक तो आपका जो है कुछ ऐसी महिलाएं जो माँ नहीं होंगी वो भी हो सकती हैं, और कुछ ऐसी माँ होंगी जो अध्यापक भी होंगी। तो हम ऐसा बनाएंगे अध्यापक को इसको भी कट करे और महिला वाले को भी कट करे, तो कुछ महिलाएं अध्यापक होंगी जो माँ नहीं होंगी और कुछ माँ जो है महिला हैं वो अध्यापक भी हैं, तो ये आपका अध्यापक वाला बन जाएगा। और अध्यापक में ये जो बाहर आपको दिखा रहा है ये पुरुष, कि पुरुष भी कुछ ऐसे होंगे जो अध्यापक होंगे, ठीक। तो ये डायग्राम सबसे अच्छा होगा, तो ऑप्शन सी में है। तो ये आपके 34 क्वेश्चन हो गए जो आपके PREVIOUS YEAR कहीं ना कहीं VENN DIAGRAM से पूछे गए हैं। आपको जिस टॉपिक में अगर दिक्कत है रीजनिंग में, आप वो टॉपिक कमेंट करके हमें बता सकते हो कि सर आप इस पे वीडियो दे दीजिए, इस पे हम नहीं कर पाते हैं क्वेश्चन को, ऐसे क्वेश्चन कैसे किया जाए, तो हम आप लोगों के लिए वो सुविधाएं उपलब्ध करा देंगे। ऐसे मैं आपको सभी जो भी मेरे हिसाब से लगता है मैं पेपर देखता हूँ, एनालाइज करता हूँ कि क्या ज़रूरी है कि लास्ट मोमेंट में आपको किसके क्वेश्चन करा दिया जाए जो आपके एग्ज़ाम में एटलीस्ट कम से कम अगर मिनिमम के 20 क्वेश्चन आपके आ रहे हैं मैथ रीजनिंग मिला के, तो जिसमें से मिनिमम आपको 10 क्वेश्चन तो आएगा, मैक्सिमम मान लें तो 15 से 16 हो सकता है। तो उसमें 15 से 16 में 16 के 16 ही कर जाओ, फुल के फुल मार्क्स लाओ, क्योंकि रीजनिंग हर एक एग्जाम में स्कोरिंग होता है। तो जब इसमें स्कोर हो जाएगा ना तो बाकी अपने सब्जेक्ट में तो तुम लोग महारथी हासिल कर ही लोगे, ठीक है। चलिए अगले लेक्चर में मिलते हैं। चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर करिए इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और बंधुओं के बीच में। अगले लेक्चर में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद आप सभी लोगों का।